एंड वेलकम फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ दही बड़े। तो यहाँ पर मैंने आधा कप उड़द दाल ले ली है, आप मेजर करके ले सकते हैं। और मैं यहाँ पर तीन चार लोगों के लिए बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने इसे दो तीन बार अच्छे से पानी से धोकर और वो पानी हटा दिया है जो मैंने तीसरी बार धोया। और उसके बाद मैं यहाँ पर इसको एक डेढ़ कप पानी में भिगो के रख दे रही हूँ तीन चार घंटे कम से कम आपको इसको भिगाना ही है। उसके बाद मैंने इसको पीस लिया और इसमें कुछ नहीं मिलाना, बस इसको फेंटना है आपको बहुत अच्छे से। यही इसमें सीक्रेट recipe है कि आपको इसे अच्छे से फेंटना है ताकि आपके बॉल्स ये जो है यहाँ पर बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और ये देखिए मैंने इनको तल लिया है तेल में। आपको तेल को सिम पे रखना है, एकदम लो फ्लेम पे इन्हें पकाना है ताकि ये अंदर से भी पके, कच्चे ना रह जाए। इसके बाद मैंने दही के mix इसे पानी में डाला है ताकि ये सब तेल छोड़ दे पानी में। उसके बाद आपको पानी में पाँच सात मिनट तक इन्हें रखना है। उसके बाद निचोड़ कर दही में मैंने नमक, चाट मसाला और थोड़ी लाल मिर्च मिलाई है। उसके बाद मैं इन्हें निचोड़ के पानी से दही में डाल दूँगी। और आप चाहे लाल चटनी, हरी चटनी बनाकर इसको साथ में खा सकते हैं या फिर पापड़ी डालकर इसके दही भल्ला चाट बना सकते हैं। आप इसको बहुत सारे डिफरेंट तरीके से खा सकते हैं और यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनता है। आपको जब भी कुछ खट्टा चटपटा खाने का मन हो इसे फटाफट बना सकते हैं आप लोग। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर डुबा दिया है सब बड़ों को पानी में और यहाँ पे पाँच सात मिनट रखने के बाद ये सारा तेल अपना पानी में छोड़ देंगे और फिर ये हेल्थी हो जाता है खाने में। आपको तले हुए तेल का भी कोई इसमें लॉस नहीं होगा कि आप तेल खा रहे हैं या ऐसा कुछ। तो यहाँ देखिए मैं अब इनको निचोड़ कर अपने दही के मिक्सचर में, दही में बस मैंने नमक, मिर्च और चाट मसाला मिलाया है। आप चाहे तो जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। Enjoy and leave a comment. Thank you.